भारतीय जनता पार्टी आज अपना संकल्प पत्र लेकर आई है। ग्यारह संकल्प हैं उसमें। उसमें मां से महँगाई का, मां से महिला का कोई जिक्र नहीं है। उसमें सरकारी कर्मचारियों की ओपीएस की जो मांग है, ओल्ड पेंशन स्कीम, उसका कोई जिक्र नहीं है। इसमें बढ़ती बेरोजगारी को लेकर घोषणा हो गई, इतने लाख रोजगार देंगे। पाँच साल में दस लाख बेरोजगारों की सौगात दी। सच्चाई तो यह है, आगे का रोड मैप नहीं मालूम क्या होगा। सेब और किसान का बागवान जो अपना उचित दाम मांग रहा है, उस दामों पर भाजपा के ग्यारह संकल्प पत्र में कोई जिक्र नहीं है। जिक्र दिखता है तो उन मुद्दों का, ग्यारह संकल्प में पहला और उसके बाद जिसका जिक्र आया है दसवें नंबर पे, पहला और दसवां, जिसका हिमाचल की देवभूमि से कोई लेन देन नहीं है। देश के राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, दूसरे राज्यों के मुद्दों के ऊपर राजनीति इनके इन ग्यारह संकल्प बिंदुओं में दिखती है। भाजपा अपना एजेंडा थोपकर हिमाचल का हारा हुआ चुनाव, हारी हुई बाजी को जीतना चाहती है। दुख है कि इसमें महँगाई के लिए, महिलाओं को राहत के लिए, हमारे सरकारी कर्मचारियों के लिए, किसानों के लिए, सेब बागवानों के लिए किसी भी तरह की कोई भी बड़ी राहत नहीं है। बेरोजगार युवाओं को रोजगार के लिए कोई रोड मैप नहीं है। सिर्फ पाँच साल करोड़ों रुपया, करोड़ों रुपया के जुमले फेंके गए। जमीनी हकीकत में कहीं किसी को करोड़ों में से कहते हैं कुड़ी भी नहीं नसीब हुई। ये है भाजपा का जुमला भरा संकल्प पत्र।